Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. Go, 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 go.
So hello everyone, welcome to J chemistry team channel. हम यहाँ पे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे अबाउट जो आपकी DSSSB की रिक्रूटमेंट आई है, ठीक है, पीजीटी केमिस्ट्री की, जिसके रिगार्डिंग मैंने आपको वीडियो में अपडेट दिया था। बट इसके रिगार्डिंग ना बहुत सारे स्टूडेंट्स को क्वेश्चंस थे दैट इसका सिलेबस क्या रहेगा, एग्जामिनेशन स्कीम क्या रहेगी। ऑल्दो मैंने एग्जामिनेशन स्कीम पहले वीडियो में बताई है, मैं यहाँ पे दोबारा डिस्कस करूँगा और इसके रिगार्डिंग कौन कौन सी बुक्स को रेफर किया जाए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो में। तो सबसे पहले मैं टॉपिक टेकअप करूँगा अबाउट द सिलेबस, ठीक है, कि आपका सिलेबस क्या रहना चाहिए। तो सबसे पहले हम फिजिकल केमिस्ट्री की बात कर लेते हैं। ओवरऑल अगर मैं आपको बताऊँ ना, तो सिलेबस में आपके पास जो आपने इलेवेंथ ट्वेल्थ में चीज़ें पढ़ी हैं उसके रिगार्डिंग तो कई आपके डायरेक्ट चैप्टर्स ही हैं, ठीक है। कुछ कुछ चैप्टर्स हैं जिनमें आपको थोड़ी बहुत चीज़ें और पढ़नी पड़ेंगी, ठीक है, सम बीएससी लेवल की, क्योंकि आपका एग्ज़ाम बेसिकली मास्टर्स है ना, उसकी एलिजिबिलिटी, तो कुछ चीज़ें तो ऊपर पूछेंगे, ऐसा तो है नहीं कि सारा इलेवेंथ ट्वेल्थ का बेसिस पूछेंगे, तो वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलो अगर मैं फिजिकल केमिस्ट्री की बात करूँ तो आपके पास देखो ये सारे चैप्टर्स हैं। ये सारे चैप्टर्स जैसे आपके पास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी होती है ना केमिस्ट्री की, उसके अकॉर्डिंग ही है। बट यहाँ पे कुछ कुछ चैप्टर्स हैं जो नहीं है वहाँ पे। कौन कौन से? से फॉर एग्जांपल आपके पास जो फेज इक्विलिब्रियम है वो वहाँ पे नहीं है, ठीक है ना, एनसीईआरटी में। और सिमिलरली आपके पास जो फिजिकल फोटोकेमिस्ट्री है, फिजिकल फोटोकेमिस्ट्री भी नहीं है, है ना। तो ये थोड़े आपके एडिशनल टॉपिक्स हो गए जो आप अपने बैचलर्स में पढ़ते हो। बाकी सारा डिस्कस कर लेते हैं। देखो जैसे अगर हम बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ केमिस्ट्री की बात करें, अब अपनी इलेवेंथ की एनसीईआरटी निकालो, उसमें ये एज इट इज़ नेम का चैप्टर है और इसको हम जीपीसी करके भी पढ़ते हैं। अगर हम नेट की तैयारी कर रहे हैं तो इसको हम जीपीसी के नाम पे पढ़ते हैं। इसमें हम मोल कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं, कंसंट्रेशन टर्म्स के बारे पढ़ते हैं, मोलैरिटी, मोलैलिटी, परसेंटेज यील्ड निकालना किसी रिएक्शन की, एम्पिरिकल फार्मूला, मॉलिक्यूलर फार्मूला के बारे डिस्कस करना, या बाकी जो लॉज होते हैं, laws of conservation of mass है, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन है, ये सारी चीज़ हम डिस्कस करते हैं, लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शंस, ठीक है। तो ये वाला पार्ट आपका बहुत बेसिक रहेगा। और इवन जीपीसी में हम कुछ मैथमेटिक्स की चीज़ें भी पढ़ते हैं, जैसे सिग्निफिकेंट फिगर्स हो गया, है ना, तो वो सारी चीज़ें भी इसी में इंक्लूडेड है। एरर के बारे डिस्कस करेंगे, तो वो सारी चीज़ें। उसके बाद देखो जो आपका नेक्स्ट चैप्टर आता है ना, उसके बाद that comes out to be atomic structure.
इलेवेंथ वाली एनसीईआरटी रेफर करो आप, ठीक है। तो एटॉमिक स्ट्रक्चर देखो, अब नेट में इसको आप क्वांटम केमिस्ट्री के नाम से पढ़ते हो और नेट में लेवल हाई रहता है काफ़ी, है ना। उसमें आपके बाद की चीज़ें भी आती हैं, कॉम्यूटेटर हो गया, एस एच ओ हो गया, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे नहीं पढ़नी है। एटॉमिक स्ट्रक्चर नाम मैंने लिखा हुआ है तो आपको बेसिक एटॉमिक स्ट्रक्चर का आइडिया होना चाहिए यहाँ पे। और इवन अगर मैं यहाँ पे हाइड्रोजन एटम की बात करता हूँ तो आपके पास जैसे जो आप रेडियल वेव फंक्शंस के ग्राफ बनाते हो वो भी आपके इंक्लूडेड होते हैं इलेवेंथ में, श्रोडिंगर इक्वेशन इंक्लूडेड होती है, basic elementary idea, de Broglie का कॉन्सेप्ट इंक्लूडेड होता है। तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है बेसिक लेवल पे, नेट वाला लेवल नहीं आपको फॉलो करना है इसमें, ठीक है। आप जैम टाइप लेवल फॉलो कर सकते हो इसमें, ठीक है ना। उसमें भी अगर हम पार्टिकल इन अ बॉक्स नहीं करें तो वैसा चीज़ें ही आपको आएंगी। एक बात और है कि जब मैं इसके पी वाई क्यूज़ की डिस्कशन करूँगा ना, तो इसके ना ज़्यादा पेपर्स अवेलेबल नहीं है, पर जो जो पेपर्स अवेलेबल हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उसको एक बार आप देखना, तो उसमें आपको अपने आप लेवल का पता लग जाएगा, ठीक है, उसके रिगार्डिंग जो जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो नेक्स्ट देखो आपके पास जैसे स्टेट्स ऑफ मैटर है, तो solid, liquid and gas state हम तीनों करेंगे इसमें, ठीक है, और इसकी वेटेज भी रहेगी पेपर में इन तीनों की। तो अगर मैं गैसियस स्टेट की बात करूं तो जैसे एनसीईआरटी में आपके पास आइडियल गैस इक्वेशन होती है उसके रिगार्डिंग सब कुछ, एंड then real gas के बारे, कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर के बारे सारी चीज़ें, तो वो सारी चीज़ें। लिक्विड में आपके पास विस्कोसिटी, सरफेस टेंशन का कॉन्सेप्ट आता है, ठीक है ना। सॉलिड आपका एज it is जैसे आपका ट्वेल्थ में होता है वैसा ही आपको पढ़ना है यहाँ पे, तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। Then उसके बाद जो थर्मो है, थर्मो देखो, थर्मो का ज़्यादा कुछ लेवल रहेगा नहीं इसमें, ठीक है। जो आपका बेसिक थर्मो है, स्पॉन्टेनिटी हो गई, थर्मोकेमिस्ट्री हो गई, इन सब चीज़ों का आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, ठीक है। एंड then equilibrium का कॉन्सेप्ट आ गया। इक्विलिब्रियम में केमिकल, आयनिक एंड फेज। अब फेज भी एलिमेंट्री ही पूछते हैं, जैसे वन कंपोनेंट सिस्टम में वाटर की फेज डायग्राम पूछ ली, एट मैक्स सल्फर की फेज डायग्राम पूछ ली, बेसिक गिब्स की जो फेज रूल है वो पूछ लिया, कंपोनेंट्स कैसे निकालने हैं, ये सब चीज़ें, ठीक है। तो it all comes to basics. Because देखो अगर मैं इस एग्ज़ाम के आगे आपको एग्जामिनेशन स्कीम की बात करूंगा ना, तो यहाँ पे आपकी स्पीड मैटर करती है एग्ज़ाम में। फिजिकल केमिस्ट्री में खासकर आपको न्यूमेरिकल्स तो पूछे जाएंगे। न्यूमेरिकल्स देखो जैसे आयनिक वाला पार्ट है तो बफर के रिगार्डिंग हो गया, सॉल्ट हाइड्रोलिसिस के रिगार्डिंग न्यूमेरिकल हो गया, तो वो पूछते हैं आपको, सॉल्युबिलिटी के रिगार्डिंग न्यूमेरिकल हो गया, तो उसमें आपको अपनी स्पीड रखनी है, because ऐसे एग्जाम्स में जहाँ पे आपको बहुत सारे क्वेश्चंस करने होते हैं कम टाइम में, तो आपको स्पीड बना के रखनी है। तो फिजिकल केमिस्ट्री के लिए आपको उस तरह प्रैक्टिस करनी है ताकि आपकी स्पीड बनी रहे। उसके बाद देखो सॉल्यूशंस एंड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़, तो ये भी बेसिक है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ आपकी जितनी होती हैं उसमें फिर आप बाद में वॉन्ट ऑफ फैक्टर के बारे में पढ़ते हो, तो सारी चीज़ें आपकी एनसीईआरटी में भी हैं, है ना, तो आप उसको फॉलो कर सकते हो। देन केमिकल काइनेटिक्स, देखो केमिकल काइनेटिक्स में भी जो आपका स्टार्टिंग का जो बहुत बेसिक पार्ट है वो तो आप सारा एनसीईआरटी से कवर कर सकते हो। उसके बाद कुछ कुछ पार्ट्स हैं जैसे स्टेडी स्टेट अप्रॉक्सीमेशन, उसके रिगार्डिंग आपको क्वेश्चंस भी देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स थ्योरी ज़्यादा मुश्किल नहीं, नेट लेवल का नहीं, उससे बेसिक बेसिक लेवल। पोस्टुलेट्स क्या हैं, ठीक है ना, ट्रांजिशन स्टेट के रिगार्डिंग पूछ लिया कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, तो ऐसी चीज़ें आपको पूछी जाएंगी, ठीक है। और एसएसए के रिगार्डिंग पूछा जाएगा तो आपको ये भी बेसिक ही आएगा, बट कुछ कुछ पार्ट्स आपको थोड़े से आगे वाले लेवल के करने हैं, बीएससी लेवल के, ठीक है। उसके बाद इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री तो आपका बहुत बेसिक वाला रहेगा, कंडक्टेंस वाला पार्ट हो गया, कॉलरश लॉ जिसमें सब कुछ है, उसके बाद गैल्वेनिक सेल वाला पार्ट हो गया। अब देखो अगर मैं सरफेस केमिस्ट्री की बात करूँ ना, तो सरफेस केमिस्ट्री के लिए जो आपका कोलॉइड्स वाला पार्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसके लिए आप एनसीईआरटी फॉलो कर सकते हो कोलॉइड्स वाले पार्ट के लिए, ठीक है ना, क्योंकि कोलॉइड्स में आपको पता है ज़्यादा थ्योरी रहती है और DSSSB में ज़्यादा थ्योरी के रिगार्डिंग क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे, खासकर इस वाले चैप्टर में से, तो इसको आपको ध्यान से देखना है, ठीक है। और वहीं अगर मैं एड्जॉर्प्शन की बात करूं तो एड्जॉर्प्शन में एनसीईआरटी में है, फ्रुंडलिच वगैरह है, बट अगर आपको लैंगमेर करना है, लैंगमेर आपको करना है बिकॉज लैंगमेर के रिगार्डिंग भी क्वेश्चंस आएंगे। मैं वही कह रहा हूँ ना, आपको थोड़ा वन स्टेप फर्दर जाना है चीज़ों में, वो आप पीवाईक्यूज के थ्रू अंदाज़ा लगा सकते हो, राइट। उसके बाद फिजिकल फोटोकेमिस्ट्री, ये अलग चैप्टर एनसीईआरटी में तो आपको मिलेगा नहीं, तो इसमें कौन कौन से टॉपिक्स कवर्ड होंगे, फॉर एग्जांपल जेब्लॉन्स्की डायग्राम है, ठीक है ना, या फिर क्वांटम यील्ड का कॉन्सेप्ट है। तो देखो ये भी स्टार्टिंग स्टार्टिंग में ही आते हैं कॉन्सेप्ट्स, है ना, तो ये आपको करने हैं इसके रिगार्डिंग, ओके। क्वांटम यील्ड हो गया, कुछ फोटोकेमिकल रिएक्शंस हो गए जैसे एच बी आर की, एच सी एल की फॉर्मेशन, है ना, उनमें क्वांटम यील्ड क्या रहती है, थोड़ा याद करने वाला पार्ट भी, तो ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो ये मैंने फिजिकल केमिस्ट्री में डिस्कस किया। उसके बाद मैं नेक्स्ट वाला पार्ट इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक का भी डिस्कस करता हूँ। देखो इनऑर्गेनिक में अगर हम बात करें, जैसे पीरियोडिक टेबल है, केमिकल बॉन्डिंग है, तो ये वाला तो आपका सारा बेसिक पार्ट ही रहेगा जैसे आप एनसीईआरटीज में पढ़ते हो, ठीक है। मेन ब्लॉक में भी देखो बहुत कुछ है, मेन ब्लॉक में बहुत सारी चीज़ें हैं, तो आपको बहुत सारी चीज़ें नहीं करनी है। आपको पता है जो एनसीईआरटी में आपकी जो रेलिवेंट चीज़ें होती हैं, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, आपको उसके रिगार्डिंग पढ़ना है। और कुछ कुछ अगर आपको थोड़े से हाई लेवल क्वेश्चंस मिलते हैं, पेपर से अंदाज़ा होगा ना वो आपको सिलिकेट्स के थ्रू, सिलिकेट्स जैसे टॉपिक है मेन ब्लॉक में, उसमें थोड़ा सा आगे फर्दर पूछ लिया तो उसके बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो सिलेक्टिवली कुछ कुछ टॉपिक्स को आपको पढ़ना पड़ेगा। तो मेन ब्लॉक ऐसा है, है बहुत बड़ा, बट सिलेक्टिवली इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स होते हैं इसमें से हम वो पढ़ सकते हैं।
मेटलर्जी वाला देखो, आपके पास जो ट्वेल्थ की एनसीईआरटी है ना, ट्वेल्थ की एनसीईआरटी, उसमें आपके पास मेटलर्जी के रिगार्डिंग पूरा चैप्टर है एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल्स में, जिसमें एलिंगम डायग्राम वगैरह भी है, तो वो तो आपको एज इट इज ट्वेल्थ की एनसीईआरटी से करना है मेटलर्जी, ठीक है। एसिड बेस बहुत बेसिक रहेगा, Lewis base, Lewis acid, Bronsted acid, Bronsted base, उसके रिगार्डिंग आपको कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए, कॉन्जुगेट एसिड, कॉन्जुगेट बेस वगैरह। उसके बाद जो डी एन एफ ब्लॉक है ये भी आप एनसीईआरटी से कर सकते हो, कुछ कुछ चीज़ें आप आगे कर सकते हो, ठीक है। बायो इनऑर्गेनिक ऑल्दो ये नेट में आता है, है ना, इसमें बहुत माइनर आता है, तो I can say कि बहुत माइनर टॉपिक है, ठीक है, बहुत छोटा टॉपिक है इसमें। अगर हम न्यूक्लियर की बात करें, न्यूक्लियर भी आपका बहुत माइनर टॉपिक है, स्टार मतलब माइनर टॉपिक है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। और न्यूक्लियर में देखो ज़्यादा वो जो फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स वाला होता है ना आपका पार्ट, फिजिकल वाला, उससे ही ज़्यादा रिलेट करके पूछते हैं। वैसे थोड़ा बहुत पूछेंगे अल्फा डीके बीटा डीके बारे, है ना, तो बेसिक आपको आइडिया होना चाहिए। कोऑर्डिनेशन की बात करें तो सीएफटी से आगे नहीं जाते वो, ठीक है। तो कोऑर्डिनेशन जैसे आपने नेट में बहुत आगे तक का पढ़ा है ना, वैसा आपको नहीं आएगा, बेसिक कोऑर्डिनेशन ही रहेगा सीएफटी तक। एंड then organometallics में भी जैसे आप मेटल कार्बोनिल की केमिस्ट्री करते हो ना, स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी ज़्यादा उसके रिगार्डिंग ही पूछा जाता है, ठीक है। So you will get the idea. ये दो रहेंगे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स, ये भी इतना बड़ा नहीं है। ऑर्गेनोमेटेलिक ऐसा है कि इसको कोऑर्डिनेशन में भी कंसिडर किया जा सकता है, इतना वास्ट नहीं है इसमें, ठीक है। चलो उसके बाद हम पढ़, उसके बाद हम देखते हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ठीक है। अगर मैं ओवरऑल बात करूँ ना तो फिजिकल केमिस्ट्री में आपकी स्पीड मैटर करेगी न्यूमेरिकल सॉल्विंग की, ठीक है। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपको याद होना चाहिए चीज़ें, ठीक है ना, मोस्टली चीज़ें याद होनी चाहिए, कॉन्सेप्ट्स भी हैं नो डाउट, केमिकल बॉन्डिंग के कॉन्सेप्ट्स हो गए, कोऑर्डिनेशन के कॉन्सेप्ट्स हो गए, बट काफ़ी याद करने वाली चीज़ें भी हैं, तो उसके रेलिवेंट भी आपको पूछा जाता है, ठीक है। और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बात करूं तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में देखो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, बहुत बेसिक लेवल का, है ना। जैसे हम जीओसी में पढ़ते हैं तो जीओसी में एसिडिटी बेसिसिटी किस तरह कंपेयर करनी है, ये सब चीज़ें, रेजोनेंस देखनी है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स की स्टेबिलिटी देखनी है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो बेसिक हैं, जो आप ट्वेल्थ इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ते आ रहे हो, तो वो आपको क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। तो अगर बेसिक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बात करें तो I U P A C, G O C, aromaticity, है ना, तो आपका ये बेसिक ही रहेगा जैसे आप पढ़ते हो। आई यू पी ए सी पे थोड़ा सा ध्यान दे सकते हो, ठीक है, थोड़ा सा मतलब, क्योंकि इसके रिगार्डिंग भी आपको क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना नेमिंग के रिगार्डिंग। कभी कभी स्टीरियो को कंबाइन किया जाएगा आई यू पी ए सी से, आर एस भी बताना होगा, नाम भी बताना होगा, ठीक है, ऐसी चीज़ें।
तो ये तो आपका बेसिक रहेगा। देन स्टीरियो में भी आपका जो सारा stereo, optical, constitutional, conformational, geometrical सारा, ठीक है, ज़्यादा हाई लेवल नहीं, बेसिक बेसिक लेवल का। And then reaction intermediates, mechanism और रिएजेंट्स और नेम रिएक्शन, ये तो आपको पता ही है। पहले इंटरमीडिएट्स पढ़ते हो आप, पढ़ते हो पहले आप फंडामेंटल पढ़ते हो, ये फंडामेंटल का पार्ट है ना, पहले आप ये पढ़ते हो, उसके बाद ही आप आगे वाली चीज़ें अंडरस्टैंड कर पाओगे, बिकॉज ऑर्गेनिक हम इस तरह ही पढ़ते हैं, ठीक है ना। तो देन हम मैकेनिज्म पढ़ेंगे अगर हमें इंटरमीडिएट्स की समझ होगी, देन हम रिएजेंट्स वगैरह देखेंगे, है ना, कौन कौन से हैं। अब अगर नेम रिएक्शंस की बात करूं, काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन होती है कि सर कौन कौन से नेम रिएक्शंस किए जाएं। देखो जो आपके जनरल नेम रिएक्शंस है ना, for example open R oxidation हो गया, एमपीवी रिडक्शन हो गया, ठीक है, और क्लेजन कंडेंसेशन हो गया, बहुत सारे आपके नेम रिएक्शंस हैं जो आप बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हो, तो आपको वही वालों का आइडिया होना चाहिए। देखो अगर आप इंटरमीडिएट्स देखोगे उसमें आपके काफ़ी ज़्यादा नेम रिएक्शंस कवर हो जाएंगे, ठीक है ना, इंटरमीडिएट्स में ही, जैसे लॉसन रीअरेंजमेंट है ना, हॉफमैन रीअरेंजमेंट, ये सारे आपके इंटरमीडिएट्स में कवर हो जाएंगे, कार्बीन नाइट्रीन वाले में, और भी बहुत सारे, वैगना मोविन है ना, कार्बोकेटाइन में। तो इसमें भी आपने काफ़ी ज़्यादा नेम रिएक्शंस कवर कर लिए इंटरमीडिएट्स में, मैकेनिज्म में भी आपने काफ़ी ज़्यादा कवर कर लिए, रिएजेंट्स में भी आपने काफ़ी ज़्यादा नेम रिएक्शंस डिस्कस कर लिए, तो आपके थोड़े से बचेंगे, तो वही आपको नेम रिएक्शंस वाले बाकी पार्ट में करना है, ठीक है। उसके बाद देखो जो बायोमॉलिक्यूल्स है, सो बायोमॉलिक्यूल्स में आपके पास कार्बोहाइड्रेट केमिस्ट्री है और अमाइनो एसिड केमिस्ट्री है, ज़्यादा इन्हीं में से पूछा जाएगा, न्यूक्लिक एसिड्स में से ज़्यादा नहीं पूछा जाता, ठीक है ना, अमाइनो एसिड्स ये आपका मेन रहेगा from the biomolecules. Okay, and में मैं बुक्स भी बताऊंगा किससे किससे आप थोड़ा सिलेक्टिवली पढ़ सकते हो, ठीक है। पॉलीमर देखो, पॉलीमर ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा। देखो ये फिजिकल केमिस्ट्री वाला पॉलीमर यहाँ पे नहीं पूछा जाएगा बिल्कुल भी, ठीक है, उसकी आप ध्यान, उसकी आप टेंशन मत लो। पॉलीमर यहाँ पे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री वाइज पूछा जाएगा। याद करो आपके पास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी में एक चैप्टर था पॉलीमर्स के regarding, polymer in everyday life या ऐसा कुछ था, पॉलीमर्स का था, राइट। तो ट्वेल्थ की एनसीईआरटी का आपका पॉलीमर्स आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो उसको आप एज इट इज़ अच्छे से कर लो। नाइलन सिक्स क्या होता है, नाइलन सिक्स सिक्स क्या होता है, उसके मोनोमर्स क्या होते हैं, पेट क्या होता है, क्या होता है, पॉलीएस्टर होता है, ये सारी चीज़ें, राइट। देन पेरिसाइक्लिक, तो पेरिसाइक्लिक आपसे क्लेडन से कवर कर सकते हो, ठीक है, पेरिसाइक्लिक आप क्लेडन से कवर कर सकते हो, बेसिक पेरिसाइक्लिक ही आएगा, ज़्यादा एडवांस नहीं आएगा। हेट्रो भी आप क्लेडन से कवर कर सकते हो, बहुत बेसिक बेसिक ही आएगी। एंड देन ऑर्गेनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी में तो आपको पता ही है एनएमआर इंपॉर्टेंट रहता ही है आपका, ठीक है। आईआर और यूवी भी इंपॉर्टेंट है, यूवी में से ज़्यादा नहीं आएगा, ज़्यादा सबसे इंपॉर्टेंट आपको एनएमआर ही करना है। इन तीनों में से थोड़ा थोड़ा चीज़ें पूछी जाएंगी, ठीक है, बहुत कम इस हिसाब से मानो, आईआर में से थोड़ी ज़्यादा पूछी जा सकती हैं, सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे एनएमआर है।
तो इस तरह आपके चैप्टर्स रहेंगे, ठीक है। सो कुछ चैप्टर्स आप देख सकते हो, आप डायरेक्ट एनसीईआरटी से भी कर सकते हो, जैसे पॉलीमर वाला आप डायरेक्ट एनसीईआरटी से कर सकते हो, ठीक है। और, और भी कुछ कुछ चैप्टर्स जैसे बायोमॉलिक्यूल्स का आप थोड़ा सा आइडिया ले सकते हो फ्रॉम द एनसीईआरटी, राइट, उसमें क्या क्या चीज़ें दी हुई हैं। तो ये आपका ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का रहेगा, ठीक है। तो फिजिकल में मैंने जैसे स्पीड बोला, इनऑर्गेनिक में आपके you can say basic concepts, ठीक है, प्लस आपको फैक्ट्स वगैरह पता होने चाहिए। एंड ऑर्गेनिक में इफ आई से, ऑर्गेनिक में आपका बेसिक कॉन्सेप्ट वाला पार्ट बहुत सही तरीके से क्लियर होना चाहिए, उसके बाद ही आप क्वेश्चंस को अच्छे से कर पाओगे ना। तो आपको इन इन फंडामेंटल्स पे फोकस करना है। चलो एक बार हमने सिलेबस डिस्कस कर लिया, उसके बाद हम एग्जामिनेशन स्कीम पे, पे चलते हैं। मैंने ये पहले भी डिस्कस करी थी, अब ध्यान से देखना है इसमें क्या है। सो टोटल आपके पास यहाँ पे 300 एमसीक्यूज़ हैं और उन 300 एमसीक्यूज़ को करने के लिए केवल और केवल आपके पास 180 मिनट्स का टाइम है, ठीक है। सो एक मिनट में आपको एक से ज़्यादा एमसीक्यू करना है, ओके। तो स्पीड पता लग गया ना आपको किस तरह मैटर करती है, राइट। स्पीड भी मैटर करेगी, एक्यूरेसी भी मैटर करेगी, बिकॉज यहाँ पे आपके पास नेगेटिव मार्किंग है, माइनस ऑफ पॉइंट टू फाइव की, मतलब वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग है पर क्वेश्चन। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है, नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि आपका एग्जामिनेशन का नाम है टीयर 1, ठीक है, टीयर 1 एग्जामिनेशन। तो इसमें आप देख सकते हो आपके पास दो सेक्शंस हैं, सेक्शन 1 एंड सेक्शन 2। मैंने उस वीडियो में बताया था जो क्वालिफाइंग मार्क्स हैं, है ना, वो आपके यहाँ पे, बिकॉज यहाँ पे आपका सब्जेक्ट के रिलेटेड आएगा, तो यहाँ पे 40% आपके क्वालिफाइंग मार्क्स रहेंगे फॉर द जनरल कैटेगरी, ठीक है। जनरल कैटेगरी के लिए क्वालिफाइंग मार्क्स आपके 40% हैं और ये केवल सेक्शन 2 के लिए एप्लीकेबल है। सेक्शन 1 में आप देखो जो mental ability, reasoning, general awareness, ठीक है। अब काफ़ी स्टूडेंट्स का डाउट होता है सर इसको कैसे किया जाए। देखो यूट्यूब के आप इवन वीडियो सर्च कर सकते हो यूट्यूब पे, है ना, जहाँ पे ये सारी चीज़ें कवर अप होती हैं, बिकॉज ये सारे एग्जाम्स को लेके कॉमन ही होती हैं। अगर मैं DSSSB में भी बात करूँ तो पीजीटी केमिस्ट्री में आ रहा है, पीजीटी फिजिक्स में, ठीक है ना, संस्कृत में, सब में ये वाला पार्ट तो आपका कॉमन ही आ रहा है ना। तो इसको आप उस सेंस में कर सकते हो कि वीडियोस के थ्रू, ठीक है ना। बाकी इन चीज़ों को करने के लिए आपके पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, काफ़ी क्वेश्चंस हैं, तो उनको प्रैक्टिस करो, प्लस आप यूट्यूब रेफर करो इसके लिए, ठीक है, तो बहुत सही रहेगा। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपके पास 100 मार्क्स हैं टोटल, 5 सेक्शंस हैं, तो 20 मार्क्स का यहाँ पे बट तीन पेपर्स अवेलेबल हैं, ठीक है। तो आप उनको, आपको डिस्क्रिप्शन में वो मिल जाएंगे, आप वहाँ से देख सकते हो, ठीक है। तो पीवाईक्यूज आपको मदद करेंगे जो आपका सेक्शन वन है, और इवन जो सेक्शन टू वाला पार्ट है ना, उसमें टीचिंग मेथडोलॉजी वगैरह उसके रिगार्डिंग भी देखने के लिए पीवाईक्यूज आपके मदद करेंगे कि किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। और जो आपका सेक्शन टू है, जो आपका सब्जेक्ट वाला है, उसके तो आपको यहीं से प्रैक्टिस करने हैं पीवाईक्यूज से, ठीक है। तो बस ये रहेगा आपका ओवरऑल। तो आई होप आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर हुई होंगी, ठीक है। So all the best for the exam.